लगतार बारिश और भारी बारिश से जिले में दो लाख हेक्टर से ज़्यादा फसल बरबाद हो गई है। साथ ही घरों के साथ साथ गौशालाय भी गिर गई है और जानवरों को भी काफी नुकसान पहुचा है। क्रिशी कार्य भी ठक हो गया है और रोजगार चिनने से कई लोगों की रूजी रोटी पर संकट खड़ा हो गया है। इसलिए नेता प्रतिपक्ष अजित पवार ने प्रेस कॉनफरेंस में मांग की। विपक्ष नेता अजित पवार ने कली अवतमान जिले का दोरा किया और क्षती ग्रस्त क्षेतर का निरिक्षन किया। वे जिले का दोरा कर विश्राम ग्रह में आजित समवादाता समेलन में बोल रहे थे। खरीव का मौसम बीच चुका है और अब किसानों को दोहरी बुवाई के लिए बीजुपलप्त कराए जाए बारी बारिश के कारण सड़के भी खराब हो गई है और यातायाद प्रभावित हुआ है इसे के साथ ही कपास और सोयाबिन की फसलों की वृद्धी रुख गई है और आई की संभावनाई कम हो गई है इसे लिए इन के सानों को विकलत देने के लिए सभी चार क्रिशी विश्वविद्यालयों क्रिशी आयुक्त और क्रिशी सचिव को पहल करने की जरूरत है ऐसी मांग अजित पवार निकी जिल्लादी कारन भेटतास तो करने तुम्हाल सगेन माईते राज्याचे सरकार्चे प्रतिनी दी मनून जिल्लादी कारीतीते काम बगतास्ता अड़े साधारन आमला जेव आतल त्यामी तैंचा लक्षामदे आनून दिलेले परन्तुमला एकागोश्टी चाश्चरे वाट मी आज विरोधी पक्षन एता मनून दावरा करतो है तसाच शेतकर मी हाडाचा शेतकरी है तो जाओ शेतकरेंचे जके नुक्सान जालेले ते जवर्न पाहिले नंतर अपलेला खरेता जातले समस्या करतात उद्याचाला पाउसा यादिवेश्चन जावे सुरू हील मी कदीजा वा तो माजा प्रष्ट वा की चान देजमन देनाख खोप साई कारण ने पर मला एका गोश्टी साच चरेया आज एक राज्याचे मुक्यमंत्रे नीपन पूरो सरले अवर अजित पावर का गेले का गेले है ते मी कह वाजा है ते मी ठड़ वीनना आज माजा ही म कि ये दोरच मुख्यमंत्रे न उपमुख्यमंत्रे मनुंद काम करता है वास्ताविक उपमुख्यमंत्रे न पर साँगीतले कि मागे उद्दव ठाकरे साईब जावेश सरकार्त अन्नी स्थापन केले ते मैं साथ लोको होते इनक्लोडिंग ते जा मदे एकनातरो शिंदे बोल्लो եी चमार कंपको पिश्चिए मजी सगी मंचिर मंध्री मंद्रा था उट्अ सुभाज देशाई सिनेयर मंत्री मंध्री नियों मंत्री होते, मला अट्ट सुभाज देशाई सीनियर मंत्री होते, है अपलाला है महीते, आज तैन्नी तैन्चा पद्धतिन अर्चली मदे आसनर्या शेत करेला मदद करावी, हा कदी गेला, हा कशाला गेला ये असले प्रश्ण उपस्तित करने चा पेक्षा, आज जवर पास 15 17-18 दिवस होन गेले ले, काई ठीकाणी 17-18 दिवस होन गेले ले, आज फिर तास्ताना पन काई भागा मदे पाउस चालू होता, काई भागा मदे पाउस जासता असले, हम गार्या देकील तिकड़ पोचु श्यकला नै आशा प्रकार्ची परिस्तिती है, पंसना में सगे ज आलेल नै, मिया अताचा अडावा घेतास्ताना माहिती घेतास्ताना भगितला, तर जवल पास अपलेया यवतमा जिल्ल्यापूर्ता बोलाईचा जाला, तर सववा दोन लाख हेक्टर क्षेतर अंदाजे बादी तेंसा दोन लाखा परेंता पिक करजाए, तेंसा करजा केला, ते सरकार्नी तेंचे आकाउंटला भरला, ते जान अंतर दूसरे होता कि जे नियमित करजा पेड करनारी शेत करिये, ते बनाले कि वोबा, आमीचे काई चुके, आमी नियमित परत पेड केर, तो मनुन तुमी आमाला काई देनार नही, आणी जयननी थकूल, तेंना म एक जुलेला काल्चा वसंत्रों नायकांच जन्म दिवस कुरुशी दिन मनुना पन साजरा करतो त्या दिवसापा सुन्ती सुरुवाता पन त्या ठीकानी केलेली आहे त्या जा मदे कभी पन्नारा दिधी 18 जुलेला पन पुरोणी मांगने गेनार होतो त्या जात होनार होतो आता हैंचा या सगया गोंधर लेले आवस्ते मुल ते पाउसरी आदिवेशन पन गेत नायकानी आखनी केलेली लागे तेला काई दिवस तेला लागतील मंजे ते जर तनी अधिवेशन तातरी न बोलोल तर अमाला सगया लोका प्रति दिनना जिता जिता पाणी केली ते मुद्दे ते मानता है ति अन्ते सगया इंचा मुद्दे दोनी बाजुचा सत्ताधरी पक्षव विरोधी पक्षव चे आईकून मा सरकार मनून सरकार राते जा उत्तर देताई आड़ी तुमी जो तिसरा मुद्दा सांगितला कि दोन लाखाचा वर त्यावेश मियास सांगितले लोता सबागरा मदे कि आशेया तीन योजना अपन जाहिर केले लोता परनातु योजना जाहिर केले करजमाफी केली आणी करोनाचा सावटाला मनून दोन वर्शा करोनाचा गंबिर अजारा मदे अपले गेले आणि तह जतना उत्पन्दावर पन पर्णाम जाला पर्मी सभागराद माक्चा बजेट मदे सांगित लेलो होता कि आता परिस्थिती पूरुव पदावर यहला लागलेलिये आणा अपन आता तेई पन देनार होत तशा पद्धतिन 15,000 अचा शुरू केलेलो होता आणि 2,000,000 चा उर्च पैसे शेतकरननी भरलेले नंतर बाकी चे 2,000,000 रुपएचे पैसे सारकारनी भराईचे आसा ठरलेले होता आता त्या मंत्री मंदावम दे एकनातराव शिंदेपन सिनियर मंत्री मंदूं काम बगत होते आणि तेंसा इताला पाटिम होता आता ते राज मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में होरुची तो घर लाइए सुरुची